अभी तो ये शुरू बात थी ना, अभी तो गवाई देने वालों को मारा, फिर पैसर देने वालों को मारना था, जिन्होंने पैसे में उनकी हेल्प भी अच्छा एक तो रह गया, एक तो पहुत हो गई है, अब एक रह गया, तानिशा क्या होगा? जब कोई जंग पे निकलता है ना, तो थी, जब मुझे इंसाफ नहीं मिला, मुझे मेरे हाथ में गन पकड़ाने वाला, कौन था यार, मैं नमाजी आदमी, महराब पनावा है, छो, इमाम मस्जिद, देख लो, उनके महराब नहीं होगा, पांचो टेम पढ़ते भी हैं, पढ साल लड़, तालीस साल की उमर में जाके, मेरे पास कुछ छोड़ा ही नहीं, मेरी जमापुंजी लूट ली चोदरी ने, मेरी दुकान एक दफ़ा लुट वाली, उसके बंदे को मैंने पकड़वाया भी, तो फाई आर तक नहीं होने दी, उन्होंने, उसको छुड़वा कर ले आए, फिर सर पटक के बैठारा, फिर जो जमापुंजी थी, फिर दुकान डाली मेंने, और मेरे जीने का मकसर ही खतम कर दिया जी तुमार्दा जुल्म हुआ सब चीज होई तुमार्दा लेकिन उसके बाद तुमें गोलियां मारने का हक किसने दे दिया? हक पलीस वालों को चाहिए होता है, आड़र साथ जी मार दूँ, हमें हक नहीं चाहिए होता हम जब आक जाता है ना आम आदमी, तो वो कुछ भी कभी भी कर सकता है जब उसके मकसद ही जीने का चीन लोगे, तो जीकर करेगा क्या? मरता तो अच्छा था, भाग कर मरा बुराई से लड़ते ना, तुमने क्या अपने सुस्क्राल वालों को मारना शूख कर दिया, नहती औरतों को, खवातीन को मारना मारना तुमने, क्या फरक है? मुझे जब तक मेरी भीवी थी मेरे पास, नासिर पिलोट जैसे बदमाशों के पास लेकर गए मुझे, मुझे जूतियां मरवाई, मैंने तलाग दी थी ना, छोड़ दिया धना नहीं रहने देना तुने ये तू ले ले, छोड़ दिया उसकी माँ को दे दिया उसकी बेट को मैंने क्या करता है, सजदूत करता है, दबर्दस्थी रखता है उसको